बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार jal jeevan hariyali पर्यावरण को बचाने के लिए मुहिम शुरू की है, जिससे वायुमंडल प्रदूषण होने से बच सके। पटना से सटे पटना सिटी के रहने वाले आशीष भारती भी पर्यावरण को बचाने के लिए साइकिल से ही सफ़र अपना शुरू करते हैं और लोगों को जागरूक भी करते हैं। पर्यावरण को बचाने के लिए प्रत्येक दिन 100 किलोमीटर का सफ़र तय करते हैं। वहीं आशीष भारती बताते हैं कि साइकिल से सफ़र करने से प्रदूषण भी नहीं होता और स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, जिससे पेड़ पौधों को भी कोई नुकसान नहीं होता। बिहार में रहने वाले लोग अपना स्टैंडर्ड मोटरसाइकिल और कार को मानते हैं, साइकिल को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन साइकिल ही लोगों को स्वस्थ रख सकती है और पर्यावरण को भी शुद्ध बना सकती है। मुंबई टू गोवा साइकिल से है सफ़र आशीष भारती कर चुके हैं और लगातार लोगों को जागरूक करने के लिए साइकिल से सफ़र पर निकल जाते हैं। पर्यावरण को बचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फलदार पेड़ लगाने के लिए लोगों को प्रेरित भी करते हैं।
हाय, मैं आशीष भारती, मैं यहाँ पटना सिटी का रहने वाला हूँ और मैं काफ़ी टाइम से साइकिलिंग कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिहार में साइकिलिंग को अडॉप्ट करें, क्योंकि यहाँ पे लोगों की एक सोच हो गई है, लोग मोटरसाइकिल से और लोग कार से चलना पसंद करते हैं। एक स्मॉल डिस्टेंस के लिए भी वो अपनी कार और मोटरसाइकिल को यूज़ करते हैं, जो अननेसेसरी पॉल्यूशन क्रिएट कर रहा है। वैसे ही ओजोन लेयर बहुत वीक है, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए पॉल्यूशन कम करना है, बट लोग अननेसेसरी पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा साइकिल को अडॉप्ट करें और पर्यावरण को मुक्त करें प्रदूषण से। दूसरा, एक तो हमारे यहाँ वृक्ष की जो कटाई हो रही है, सरकार का मैं उस ओर ध्यान आकृष्ट कराना चाहता हूँ कि जो वृक्ष की कटाई है वो ना करें। अगर कहीं रास्ते में वृक्ष आता है तो वहाँ पे रोड डाइवर्सन होना चाहिए, ना कि वृक्ष की कटाई होनी चाहिए। एक वृक्ष को बढ़ने में 100 ईयर्स लगते हैं और उसको अननेसेसरी कट कर दिया जा रहा है डेवलपमेंट के नाम पे। दूसरा, एक अच्छी चीज़ लगी बिहार सरकार की एक योजना जल जीवन हरियाली है, जो कि पर्यावरण के ओर लोगों को अग्रसर कर रही है और लोगों को इस ओर ध्यान देना चाहिए। हर व्यक्ति को जीवन में एक पेड़ लगाना ही चाहिए, ये उनका कर्तव्य है। देश के प्रति ये उनका कर्तव्य होना चाहिए कि उन्होंने जिस देश के वासी हैं वहाँ के लिए उन्होंने क्या किया, वहाँ के प्रदूषण के लिए उन्होंने क्या किया, वहाँ के पर्यावरण के लिए उन्होंने क्या किया, ये एक बार सोचने का विषय है। और साइकिल के थ्रू आप जो पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, अगर थोड़े मार्केट जाना है या छोटी दूरी के लिए लोग चलना पसंद करें, स्वास्थ्य के लिए भी बेहतर होगा। साइकिलिंग मेंटल एंड फिजिकल दोनों तरह की एक्सरसाइज होती है साइकिलिंग करने से। तो लोगों को साइकिल के बारे में पुनः विचार करने की ज़रूरत है। जैसे आप बचपन में चलाकर खुश रहते थे साइकिल चला के, वैसे आप अभी भी खुश रह सकते हैं साइकिल चला के।
कितने किलोमीटर तक अभी तक साईकिल का सफ़र किए?
साइकिल अभी तक मैं 75,000 किलोमीटर्स का सफ़र कर चुका हूँ। इसमें मैं मोस्टली लॉन्गर राइड्स किया हूँ, जैसे कि Mumbai to Goa, Mumbai to Gujarat, Mumbai to Kanyakumari, Mumbai to Rameswaram. ऐसे अभी मेरा नेक्स्ट अटेम्प्ट है कश्मीर टू कन्याकुमारी, जो कि पेंडेमिक के कारण डिले हो गया। एक मेरा ट्रिप नेपाल के लिए भी था, वो भी डिले हो गया कोविड के कारण। तो बहुत सारे ऑनगोइंग है मेरे ट्रिप जो कि अभी डिले चल रहे हैं कोविड के कारण।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।